नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? बहुत दिन के बाद फिर आप सबका स्वागत है इस चैनल पे। और ये झारखंड का पहाड़ है दोस्तों, अभी पहाड़ी गांव में जाने वाले हैं और बहुत देर से हम पैदल आ रहे हैं, क्योंकि जैसा आप रास्ता देख पा रहे हैं इस रास्ते पे तो गाड़ी का आना थोड़ा मुश्किल है, इसीलिए हमको पैदल ही जाना पड़ रहा है। और मेरे साथ है आगे में साइमन जो आगे आगे चल रहे हैं। और बहुत सारे लोगों का ये भ्रम रहता है ना कि झारखंड में अच्छा अच्छा शहर भी हैं, जैसे रांची शहर है और भी है, टाटा, जमशेदपुर, बोकारो, बहुत अच्छा अच्छा शहर भी है, लेकिन उतना ही सुदूर क्षेत्र भी है जहाँ पहाड़ों से घिरा हुआ क्षेत्र भी है, जैसे कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं। और हम आपको दिखाएंगे कि पहाड़ में गांव कैसा होता है। आप ज़रा दूर से दिखाने का कोशिश करते हैं। ये इतने घने जंगल हैं, यहाँ अकेले आना भी बड़ा मुश्किल लगेगा। अगर कोई अनाड़ी आदमी अकेले आए तो वो चल ही नहीं सकता, इतना दिक्कत है। और रास्ता तो देखिए, ये पतला सा रास्ता है, ये हल्का हल्का जो दिख रहा है आपको, ये पतला सा रास्ता है, ये झाड़ियों के बीच में से जाती है। और हम बहुत ऊपर में हैं, आप आपको अगर दिख रहा होगा तो नीचे ज़मीन थोड़ा सा भी नहीं दिखेगा, यानी जिधर भी देखिए आपको पहाड़ ही नज़र आएगा। अभी तो हल्का हल्का धूप भी है तो इसलिए बहुत दूर तक आपको नज़र नहीं भी आ सकता है। अगर मौसम थोड़ा सा बादल टाइप का रहता तो आपको नज़र आता, क्योंकि धूप में ये जो कैमरा का लेंस है ये ज़्यादा चमकता है। और मैं सूर्य के अपोजिट साइड में जा रहा हूँ तो लाइट भी थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है। तो बने रहिए इस वीडियो में दोस्तों, और आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि गांव का जीवन कैसा होता है। और जो चैनल मैंने शुरू किया था jharkhand village life, यही उद्देश्य लेकर के शुरू किया था कि झारखंड में जो गांव है, पहाड़ी क्षेत्र में जो गांव है, वहाँ के लोग कैसे जीवन यापन करते हैं। अक्सर पहाड़ों पर पानी की समस्याएं बहुत ज़्यादा होती हैं और इस बार तो और इस बार तो खेती बाड़ी कुछ भी नहीं हुआ है, ऐसे ही बस लोग बाहर पलायन कर रहे हैं। और गांव में जाने के बाद आपको पता चलेगा कि गांव कैसा है और लोग किस तरीके से जीते हैं। नहीं तो अगर समय पे बारिश होता तो यहाँ आपको फसल कुछ दिखाई देता। ऐसे जंगलों में भी फसल होती है यहाँ पे, जैसे बाजरा हुआ, मक्का हुआ। इन साल तो बाजरा मक्का कुछ नहीं है, बस थोड़ा बहुत बरबट्टी लगा है। अगर आप हमको कहीं पे थोड़ा सा ऊंचाई वाला जगह मिल जाए तो आपको हम व्यू दिखा देंगे दूसरे तरफ का कि कैसा दिखता है। यहाँ से आपको दिख रहा होगा नीचे, ऊपर हम हैं, नीचे और भी पहाड़ हैं, छोटे छोटे पहाड़ भी हैं। और मेरा अपोजिट साइड में तो और भी बहुत ऊंचे पहाड़ है इधर, तो आपको दिख नहीं रहा होगा कैमरा में, क्योंकि लाइट कुछ इस तरीके से, आज मौसम कुछ इस तरीक़ा से है कि दूर तक नहीं दिखता है। तो ये है झारखंड का साहेबगंज ज़िला का, जिसको राजमहल की पहाड़ी बोलते हैं। ये बहुत ही बड़े क्षेत्र में है दोस्तों राजमहल की पहाड़ी। हाँ, यहाँ से आपको दिख सकता है, आपको ज़रा दिखाते हैं।
ये जो पहाड़ आपको दिख रहा है ये बहुत ही घना जंगल वाला पहाड़ है और राजमहल क्षेत्र में सबसे घना जंगल इसी एरिया में है। और आपको उधर बीच में से और भी पहाड़ दिखेंगे, ये झाड़ियों के पेड़ों के बीच में से और भी दूर दूर तक पहाड़ आपको दिखेंगे। यानी कुल मिलाकर हम यही कह सकते हैं कि झारखंड में पहाड़ी क्षेत्र बहुत ज़्यादा है। जितना खूबसूरत शहर है उतना खूबसूरत यहाँ का पहाड़ी क्षेत्र भी है। चलिए आगे चलते हैं और गांव का कुछ नज़ारा आपको दिखाते हैं। और ये कुछ इस तरीके से यहाँ का रास्ता है, आप गाड़ी में तो नहीं आ सकते, इसलिए मैंने भी गाड़ी नीचे छोड़ा है। पहाड़ के नीचे एक गांव है, वहाँ पे मैंने छोड़ दिया है। और कुछ लोग इधर भी गाड़ी लाने का कोशिश किए थे। ये देखिए, ये बरसात में थोड़ा सा कीचड़ हुआ था तो ये गाड़ी भी ठीक से नहीं आ पाती है। और ये देखिए कुछ इस तरीके से रास्ते हैं, कहीं ऊपर तो कहीं नीचे, यानी ऊपर नीचे वाला रास्ता। और पैदल चलने में आपको कठिनाई तो होगी क्योंकि पथरीली भूमि है, पत्थर वाला रास्ता, और साथ में आपको प्यास भी लग सकता है। दूर दूर तक पानी का तो कोई स्रोत है ही नहीं, इन साल बारिश तो हुआ नहीं जैसे कि मैंने पहले ही बताया, तो इसलिए आपको पानी का प्यास बुझाने के लिए आपको बोतल साथ लाना पड़ेगा। ऐसे दोस्तों मेरा पर्सनल काम है तो इसलिए मैं आ रहा हूँ, और मेरा जो गाइड कर रहे हैं साइमन, वो भी आगे आगे जा रहे हैं। और हाँ, क्या ही बोले यार, मज़ा तो आ रहा है पहाड़ में घूमने में, लेकिन वही पहले बोले जैसे थकावट भी आपको लग सकता है। और बहुत ही अच्छा जगह है दोस्तों। चलिए गांव चलकर देखते हैं गांव में क्या स्थिति है, गांव के लोग कैसे हैं। और ऐसे भी पहाड़ में रहने वाले जो भी लोग होते हैं, आदिवासी लोग होते हैं, तो बहुत अच्छे होते हैं, दिल के बहुत अच्छे स्वभाव वाले होते हैं। आपका आदर सम्मान भी काफ़ी अच्छा करेंगे। और जैसा कि आपको दिख रहा है ये रास्ता देखिए। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि हम अभी आए हुए हैं गांव में, और आपको गांव में घुसने के बाद नहीं लगेगा कि आप पहाड़ के ऊपर हैं, आपको लगेगा कि माने ज़मीन पर है, नीचे है, खेत तरफ है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं ये चारों बगल ये कुछ इस तरीके से घर होता है पहाड़ पर। ये तो हमको लगता है सबसे अच्छा घर है, इसलिए यहाँ इस तरह दिख रहा है। और सारा घर होंगे आप लोग जैसा कि देख पा रहे हैं। इधर भी बहुत सारे दीदी लोग हैं बैठे हुए हैं। हम जैसे कि आपको नीचे दिख रहा होगा, बहुत नीचे ज़मीन है, उधर उधर भी घर है, उधर संथाल टोला है। और हम जिस गांव में अभी खड़े हैं ये इसको क्या बोलते हैं, गोडा पहाड़, गोडा पहाड़ यानी पहाड़िया गांव है। और यहाँ पानी की सुविधा तो मुझे लगता है कि अच्छा होगा, यहाँ पानी भी है, कुआं मुझे दिख रहा है नीचे तरफ, अच्छा है यहाँ। और ऐसे पहाड़ पर ज़्यादा पानी की समस्याएं होती हैं, लेकिन यहाँ तो पता नहीं। आप लोग को पानी का समस्या भी होता है क्या गर्मी में? कुआं वहाँ सूख जाता होगा?
हाँ, सूख जाता है।
सूख जाता है कभी कभी ना। इन साल तो ज़्यादा धूप दिया, सूखा आप कि नहीं सूखा?
सूखा है।
सूखा है। अभी कुआं में पानी है?
हाँ, तो
थोड़ा सा पानी है, यानी एक ही कुआं है गांव में कि और भी कुआं है?
और है।
और भी है। तो किसी तरह गुजर बसर हो रहा है। और इन साल तो ज़्यादा अकाल हुआ, आप लोग कैसे जीते हैं? कुछ खेती उती किए?
नहीं नहीं।
नहीं किए ना? चलिए तो दोस्तों आज का ब्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपको कैसा लगा ये पहाड़ का गांव? मुझे तो बहुत अच्छा लगा। और अगर आपको आ, समय मिलता है या आप सोशल वर्कर हैं, यूट्यूबर हैं, ब्लॉगर हैं, तो इस तरह का गांव में विजिट ज़रूर कीजिए, क्योंकि ये भारत का ही एक गांव है दोस्तों। और हर गांव में क्या समस्याएं होती है, कैसा होता है गांव, ये उजागर करना भी काफ़ी ज़रूरी है, आवश्यकता है इनकी, ताकि हर हर आदमी तो जा कर के सरकार के पास अपना बात नहीं रख सकता। बस इस तरह का छोटा छोटा वीडियो अगर कहीं पे मिल जाए यूट्यूब में तो ये बातें पहुंच जाती है ऊपर तक कि लोग गांव में कैसे रहते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे फिर अगला नया वीडियो में।